हेलो फ्रेंड्स, तो हम लोग पढ़ रहे हैं inheritance. ओके, तो inheritance पर पहले तीन वीडियोस ऑलरेडी आ चुके हैं, ये फोर्थ नंबर वीडियो है inheritance पर। तो अगर आपने पिछले तीन वीडियो नहीं देखे हैं तो प्लीज़ उसको आप वॉच कर लो। ओके, क्योंकि अगर उनको आपने नहीं देखा तो इस वीडियो को देखना बेकार है। ओके, तो चलिए, हमने कुछ inheritance में चीज़ें सीखी थी, आज उनको हम थोड़ा सा रिवाइज करेंगे और कुछ नया सीखने की कोशिश करते हैं। ओके, तो जैसे मान लीजिए हमारे पास एक यहाँ पर क्लास है। अच्छा, ये सारी चीज़ें मैं पढ़ा चुका हूँ, अभी थोड़ा सा मैं रिकैप करूँगा क्योंकि ये आपको समझना बहुत ज़रूरी है। अगर आपको ये चीज़ें नहीं समझ में आएंगी ना तो inheritance आपको समझ में ही नहीं आएगा। ओके, तो हमारे पास यहाँ पर एक क्लास है ए नाम से, जिसके अंदर हमने तीन वेरिएबल बनाए हैं और ये वेरिएबल प्राइवेट, प्रोटेक्टेड, पब्लिक बनाए हैं, है ना। और हमारे पास इसी तरह से कुछ फंक्शंस हो सकते हैं। तो जिस तरह से हम वेरिएबल को एक्सेस करते हैं उसी तरह से फंक्शन को भी कर सकते हैं, है ना। तो जिस तरह से वेरिएबल को एक्सेस करेंगे वही सेम रूल से फंक्शन को भी हम एक्सेस कर सकते हैं और वही रूल उन पर भी अप्लाई होगा। तो मैंने अभी कोई फंक्शन नहीं बनाया है, लेकिन हमने तीन वेरिएबल बनाए हैं पब्लिक, प्राइवेट, प्रोटेक्टेड फील्ड में। तो अगर मैं अब ए क्लास का ऑब्जेक्ट बनाऊं इस तरह से, तो ओबीजे मैं ऑब्जेक्ट का यूज करके डॉट ऑपरेटर लगा करके सिर्फ और सिर्फ जेड को एक्सेस कर सकता हूं, क्योंकि जेड पब्लिक है और पब्लिक चीज़ों को हम क्लास के बाहर से डॉट ऑपरेटर लगा के एक्सेस कर सकते हैं, है ना। तो पब्लिक चीज़ों को हम क्लास के बाहर से ऑब्जेक्ट के साथ में डॉट ऑपरेटर लगा के एक्सेस कर सकते हैं। तो जब हमने लिखा O B J dot Z equals to six, तो जो ये ऑब्जेक्ट बना इसके अंदर जो तीन वेरिएबल हैं एक्स वाई जेड, जेड में क्या चला जाएगा, सिक्स चला जाएगा। तो पब्लिक चीज़ों के बारे में हमें पता है कि हम उनको क्लास के बाहर से डॉट ऑपरेटर लगा करके ऑब्जेक्ट के साथ में एक्सेस कर लेते हैं। प्राइवेट और प्रोटेक्टेड चीज़ों को हम क्लास के बाहर से इस तरह से एक्सेस नहीं कर सकते। अगर हम उनको इस तरह से एक्सेस करना चाहते हैं तो उसका एक रूल होता है जो कि हम फ्रेंड फंक्शन का यूज करते हैं। तो अगर मैं यहाँ पर एक फंक्शन बनाऊँ लेट से फन नाम से, और अगर इस, इस फंक्शन के अंदर मैं एक ऑब्जेक्ट बनाता हूँ ओ बी जे वन, तो अगर मैं ओ बी जे वन डॉट करूँ तो देखिए हम सिर्फ और सिर्फ जेड को एक्सेस कर पा रहे हैं क्योंकि जेड पब्लिक है। लेकिन अगर मैं इस फंक्शन को अपने ए क्लास का फ्रेंड बना दूं, हमने क्या बोला, अगर मैं इस फंक्शन को ए क्लास का फ्रेंड बना दूं, है ना, फ्रेंड फंक्शन मैं पढ़ा चुका हूं, तो ये लाइन को हमने डिक्लेयर कर दिया, मतलब फंक्शन को फ्रेंड के साथ में। तो अब ये जो फन फंक्शन है हमारी इस क्लास का फ्रेंड बन गया। तो फ्रेंड फंक्शन की ये पावर होती है कि वो प्राइवेट और प्रोटेक्टेड मेंबर को भी डॉट ऑपरेटर लगा के ऑब्जेक्ट के साथ में एक्सेस कर सकता है। देखिए जैसे हमने O B J one dot लिखा, यहाँ पर वाई और एक्स भी सजेस्ट हो रहे हैं, तो हम एक्स को इस तरह से कॉल करके भी उसमें वैल्यू को रख सकते हैं और हम वाई को भी इस तरह से एक्सेस करके उसमें वैल्यू को रख सकते हैं। तो ये रूल आप ध्यान रखना हमेशा के लिए, है ना। अब अगर हमारे पास फंक्शंस भी होते तो जो फ्रेंड फंक्शन होगा वो फंक्शन को भी डॉट ऑपरेटर लगा के एक्सेस कर लेगा, चाहे वो फंक्शन पब्लिक हो, प्राइवेट हो या प्रोटेक्टेड हो। लेकिन जो नॉन मेंबर फंक्शन होते हैं, जैसे यहाँ पर मेन है, तो वो सिर्फ और सिर्फ पब्लिक चीज़ों को ही एक्सेस कर पाएगा, है ना। जैसे हमने यहाँ पर जेड को एक्सेस किया, अगर इस पब्लिक फील्ड में कोई फंक्शन होता तो उस फंक्शन को भी हम डॉट ऑपरेटर लगा के एक्सेस कर लेते। ये चीज़ें हमने पहले ही देखी है। अब थोड़ा सा और आगे बढ़ते हैं। अगर मान लीजिए हमारे पास एक क्लास हो जाए, मान लीजिए मैं बना रहा हूँ क्लास बी, और ये क्लास क्या करे, ए को इनहेरिट कर ले, यानी कि मैं यहाँ पर लिखूंगा पब्लिक ए, है ना। तो ये स्टेप लिखना इस तरह से, पब्लिक ए इस तरह से लिखना, यहाँ पर एरर क्यों आ रहा है, ये क्लास है तो यहाँ पर लगेगा सेमी कॉलन, है ना। तो अब हमारी बी क्लास ने ए क्लास को इनहेरिट कर लिया, तो ये जितने भी यहाँ पर वेरिएबल ए क्लास में बने हैं वो बी क्लास में भी अवेलेबल हो जाएंगे, है ना। और उसी तरह से बी क्लास में भी देखिए प्राइवेट, प्रोटेक्टेड, पब्लिक, तीन फील्ड इसमें भी होगा, है ना। लेट से मैं यहाँ पर भी कुछ वेरिएबल बना दे रहा हूँ, इंट ए, अपना बी क्लास में भी कुछ वेरिएबल हो सकते हैं, इंट बी, और मैं यहाँ पर बना लेता हूँ लेट से इंट सी नाम से। हमने यहाँ पर तीन वेरिएबल बना लिए। अब क्योंकि बी क्लास ने ए क्लास को इनहेरिट किया है तो जो ये एक्स वाई जेड हैं वो बी क्लास में भी अवेलेबल हो जाएंगे। लेकिन अगर मैं आपसे कहूँ कि जो यहाँ पर X Y Z A class में, जैसे एक्स जो है ए क्लास में प्राइवेट है, वाई ए क्लास में प्रोटेक्टेड है, जेड ए क्लास में पब्लिक है, तो जब हमने inheritance किया तो ये X Y Z variable B class में भी आ गए। तो जब वो बी क्लास में आए तो बी क्लास में वो वेरिएबल पब्लिक हैं कि प्राइवेट हैं कि प्रोटेक्टेड हैं, वो क्या हैं, तो वो डिपेंड करता है हमारे इस यहाँ पर जो हम एक्सेस स्पेसिफायर लिखते हैं। और ये रूल हमने पिछले क्लास में देखा था, हमने ये जाना था कि जब हम यहाँ पर पब्लिक लिखते हैं तो जो प्राइवेट मेंबर ए क्लास के होते हैं वो बी में प्राइवेट होते हैं, जो प्रोटेक्टेड होते हैं वो बी में भी प्रोटेक्टेड होते हैं, और जो पब्लिक होते हैं वो बी में भी पब्लिक होते हैं, है ना। जब यहाँ पर हम प्रोटेक्टेड लिखते हैं तो प्रोटेक्टेड और पब्लिक दोनों बी क्लास में प्रोटेक्टेड माने जाएंगे, प्राइवेट वाला बी क्लास में प्राइवेट माना जाएगा। जब हम लोग यहाँ पर प्राइवेट लिखते हैं तो ये तीनों के तीनों बी क्लास में प्राइवेट माने जाएंगे। तो अभी के लिए हमने पब्लिक किया है तो जो प्राइवेट है वो प्राइवेट रहेगा बी क्लास में, जो प्रोटेक्टेड है प्रोटेक्टेड रहेगा, जो पब्लिक है वो पब्लिक रहेगा। अब अगर मैं आपसे पूछूं, देखिए अब जो ए क्लास के वेरिएबल्स हैं वो बी क्लास में आ गए, और बी क्लास में आने के बाद वो पब्लिक हैं कि प्राइवेट हैं कि प्रोटेक्टेड हैं ये आपको पता है। अब मैं आपसे पूछता हूं कि अगर मैं बी क्लास का ऑब्जेक्ट बनाऊं, अब यहां पर ध्यान देना हमने पब्लिक inheritance किया है, यहां पर पब्लिक लिखा है, है ना। ये मैं आपको आगे थोड़ा बताऊंगा कैसे क्या करना है, लेकिन ये एक सिंटेक्स होता है, इस तरह से आप inheritance करते हैं। तो चाहे आप पब्लिक inheritance करें या प्राइवेट करें या प्रोटेक्टेड करें, तो अभी हमने पब्लिक inheritance किया है। तो जब मैं अब बी क्लास का ऑब्जेक्ट बनाता हूं, यहां पर देखना मैं मेन फंक्शन में बी क्लास का ऑब्जेक्ट बनाता हूं, लेट से बी वन नाम से। तो मैं इस बी वन ऑब्जेक्ट का यूज करके बी क्लास के वो कौन-कौन से मेंबर हैं जिनको हम मेन के अंदर यानी कि इस बी क्लास के बाहर से मैं एक्सेस कर सकता हूं। तो कोई भी क्लास है उसके आप बाहर से, बाहर से इस क्लास के बाहर से इस क्लास के जो पब्लिक मेंबर हैं आप उन्हीं को एक्सेस कर सकते हो। तो इस क्लास का एक मेंबर है सी जो पब्लिक है, जो इसी क्लास का है, लेकिन क्योंकि बी ने ए को इनहेरिट किया है, पब्लिकली इनहेरिट किया है, तो जो ए क्लास के पब्लिक मेंबर हैं वो बी में पब्लिक बन जाएंगे, यानी कि जो ये जेड है ये बी क्लास में पब्लिक होगा, यानी कि बी क्लास में सी एंड जेड पब्लिक हैं। तो मैं इस बी वन का यूज करके सी और जेड को ही क्या कर सकता हूं, एक्सेस कर सकता हूं। तो अगर मैं यहां पर लिखता हूं बी वन डॉट, तो आप यहां पर देखिए सी और जेड ही सजेस्ट हो रहा है, है ना, बाकी मैं किसी भी चीज को एक्सेस नहीं कर सकता। तो मैं सी को यहाँ पर लेट से एक्सेस करके सिक्स कर देता हूँ और बी वन डॉट में जेड को यहाँ पर एक्सेस करके लेट से मैं एट कर देता हूँ, है ना। समझ में आपको ये बात आई। अब हमने ये देखा कि जब हमने पब्लिक inheritance किया तो हम इस तरह से बी वन ऑब्जेक्ट का यूज करके हम लोग सिर्फ सी और जेड को एक्सेस कर पा रहे हैं। लेकिन जो बी क्लास में प्राइवेट और प्रोटेक्टेड हैं, बी क्लास में प्राइवेट कौन है, ए है और एक्स है। बी क्लास में प्रोटेक्टेड कौन है, बी है और वाई है। तो अगर हम इनको जो प्राइवेट और प्रोटेक्टेड वाले हैं इनको हम क्लास के बाहर से डॉट ऑपरेटर लगा के एक्सेस करना चाहते हैं तो हम फ्रेंड फंक्शन का ही कॉन्सेप्ट यूज करेंगे। जैसे ए क्लास के प्राइवेट और प्रोटेक्टेड को एक्सेस करने के लिए हमने फन फंक्शन बनाया था, जो क्या है, ए क्लास का फ्रेंड है, इसीलिए हम वाई और एक्स को भी यहाँ पर डॉट ऑपरेटर लगा के एक्सेस कर पा रहे थे। तो लेट से मैं यहाँ पर एक और फंक्शन बनाता हूँ, लेट से फन टू नाम से, और मैं क्या करूँगा अब इस फन टू के अंदर मैं बी क्लास का ऑब्जेक्ट बनाता हूँ बी टू, और अगर इस बी क्लास के प्राइवेट और प्रोटेक्टेड मेंबर को मैं एक्सेस करना चाहता हूं तो मुझे इस फंक्शन को बी क्लास का बनाना पड़ेगा क्या, फ्रेंड। तो इस तरह से हमने फ्रेंड बना दिया। और तो जैसे ही हमने इस फन टू फंक्शन को, फन टू फंक्शन को बी क्लास का फ्रेंड बना दिया, तो अब मैं बी टू ऑब्जेक्ट का यूज करके बी क्लास के पब्लिक प्राइवेट प्रोटेक्टेड तीनों को एक्सेस कर सकता हूँ, यानी ए बी सी को मैं बी का यूज करके एक्सेस कर सकता हूँ। लेकिन ए क्लास के एक्स वाई जेड में से मैं किसको एक्सेस कर पाऊँगा बी टू का यूज करके, आप इस बात को समझिए। तो क्योंकि हमने यहाँ पर देखिए, हमने पहली या दूसरी वीडियो में ही देखा था कि जो सब क्लास होती है, मान लीजिए अगर सब क्लास के अंदर मैं कोई फंक्शन बनाता हूँ वायर लेट से फन थ्री नाम से, तो इस फन थ्री फंक्शन के अंदर हम ए क्लास के सिर्फ और सिर्फ प्रोटेक्टेड और पब्लिक को ही एक्सेस कर सकते हैं। ये हमने देखा था। अगर मैं यहाँ पर y इक्वल टू सिक्स और एक्स और z equals to let से सेवन रखता हूँ तो इसमें कोई दिक्कत नहीं, ये हम कर चुके, ये हमें पता है कि जो जो सब क्लास होती है वो अपने पेरेंट क्लास के प्रोटेक्टेड और पब्लिक मेंबर को ही एक्सेस कर पाती है, प्राइवेट चीज़ों को वो एक्सेस यहाँ पर नहीं कर पाती है ना। तो जब मैं बी क्लास का ऑब्जेक्ट बनाऊंगा तो बी टू का यूज़ करके मैं ए बी सी तीनों को एक्सेस कर लूँगा, क्योंकि फन फंक्शन बी क्लास का ऑब्जेक्ट है, और ए क्लास के वाई और जेड को मैं एक्सेस कर पाऊंगा, एक्स को एक्सेस नहीं कर पाऊंगा, है ना। एक्स को एक्सेस जब बी क्लास ही नहीं कर पा रही है जो सब क्लास है, तो इस बी क्लास का फ्रेंड फंक्शन कैसे इस एक्स को एक्सेस कर लेगा? हाँ, इस बात को आप ध्यान रखना। तो जब भी हम देखिए फ्रेंड फंक्शन बनाते हैं तो वो जिस क्लास का फ्रेंड होता है उस क्लास के पब्लिक प्राइवेट प्रोटेक्टेड तीनों को एक्सेस कर लेता है, लेकिन अपने सुपर क्लास का जो प्रोटेक्टेड और पब्लिक है उसी को एक्सेस कर पाएगा, प्राइवेट को एक्सेस नहीं कर पाएगा। इनफैक्ट हमने ये भी देखा था कि जो सब, सब क्लास है उसको ये राइट नहीं होता कि वो अपनी सुपर क्लास के प्राइवेट चीज़ों को एक्सेस कर पाए। देखिए यहाँ पर मैं एक्स को एक्सेस नहीं कर सकता, अगर मैं यहाँ पर एक्स इक्वल टू इस तरह से कुछ लेट से एट लिखने की कोशिश करूँ तो ये एरर देगा। देखिए कह रहा है इनएक्सेसिबल है। तो जो प्राइवेट चीज़ें होती हैं, आप ध्यान से रखना, सुनना मेरी बात को बहुत ध्यान से सुनना, जो प्राइवेट चीज़ें होती हैं उनको हम क्लास के बाहर से एक्सेस कर सकते हैं सिर्फ और सिर्फ फ्रेंड फंक्शन का यूज़ करके, और वो फ्रेंड फंक्शन इसी क्लास का फ्रेंड होना चाहिए। जैसे फन फंक्शन है, फन फंक्शन इस ए क्लास का फ्रेंड है तो हम इस एक्स को एक्सेस कर लेंगे, लेकिन इस एक्स को ना तो कोई इस ए क्लास की सब क्लास एक्सेस कर सकती है और ना ही सब क्लास का कोई फ्रेंड फंक्शन एक्स को एक्सेस कर सकता है।
इस बात को आप ध्यान रखना, है ना। तो जब मैं यहाँ पर हमने बी क्लास का ऑब्जेक्ट बनाया और अगर मैं बी टू डॉट लिखूं तो आप देख लो मैं ए बी सी को एक्सेस कर पा रहा हूँ, वाई और जेड को एक्सेस कर पा रहा हूँ, और फन थ्री को तो हम एक्सेस कर ही लेंगे क्योंकि ये मेंबर फंक्शन है बी क्लास का। लेकिन यहाँ पर आपको एक्स नहीं दिख रहा है, इस बात को आप गौर करना, इस बात को आप समझना। तो हम बी टू डॉट वाई करके कुछ वैल्यू को रख सकते हैं और बी टू डॉट जेड करके भी हम लोग कुछ वैल्यू को रख सकते हैं, है ना। बी टू डॉट और ए बी सी में हम लोग वैल्यू रख सकते हैं इस तरह से। बी टू डॉट सी में भी हम वैल्यू को इस तरह से रख सकते हैं, लेकिन एक्स को मैं एक्सेस नहीं कर पाऊंगा। एक्स को तो जो ये प्राइवेट है, जब एक्स को बी क्लास नहीं कर पा रही है जो उसकी सब क्लास है, तो बी क्लास का फ्रेंड फंक्शन कैसे एक्सेस कर लेगा, है ना। तो यार मैं कुछ पॉइंट्स अब बोलता हूँ, याद रखना। जब भी हम inheritance करते हैं तो inheritance के टाइम पर जो सुपर क्लास होती उसके प्राइवेट मेंबर को ना तो बी क्लास एक्सेस कर पाएगी, ना ही इसका कोई फ्रेंड फंक्शन या कुछ भी हो। एक्स को तो कोई भी एक्सेस नहीं कर पाएगा। लेकिन जो बी क्लास है वो ए क्लास के प्रोटेक्टेड और पब्लिक चीज़ों को एक्सेस कर पाती है डायरेक्ट, है ना। और क्योंकि बी क्लास प्रोटेक्टेड और पब्लिक चीज़ों को डायरेक्ट एक्सेस कर पाती है, और तो जब बी क्लास का हम कोई फ्रेंड फंक्शन बनाएंगे तो वो फ्रेंड फंक्शन जो होगा बी क्लास के तीनों चीज़ों को एक्सेस कर पाएगा, लेकिन ए क्लास के प्रोटेक्टेड और पब्लिक को ही एक्सेस कर पाएगा। आपको समझ में बात आई? और हमने यहाँ पर पब्लिक inheritance किया है, तो जो प्राइवेट वाला यहाँ पर है वो बी क्लास में प्राइवेट होगा, प्रोटेक्टेड वाला बी क्लास में प्रोटेक्टेड होगा, पब्लिक वाला बी क्लास में पब्लिक होगा। तो जेड बी क्लास में पब्लिक है और जेड बी क्लास में पब्लिक है, इसीलिए जब हमने यहाँ पर बी क्लास का ऑब्जेक्ट बनाया तो मैं जेड को यहाँ पर एक्सेस कर पा रहा हूँ। समझ में आपको ये बात आई? ठीक है। अब आप यहाँ पर समझिए कि अगर मैं पब्लिक की जगह पर लेट से प्रोटेक्टेड अगर मैं inheritance कर देता, अगर मैं प्रोटेक्टेड inheritance कर देता तो जो पब्लिक और प्रोटेक्टेड हैं वो दोनों चीज़ें बी में प्रोटेक्टेड माने जाती है, प्राइवेट वाला तो प्राइवेट ही माना जाएगा। तो अब यहाँ पर देखो क्या हो रहा है, क्योंकि ये दोनों चीज़ें प्रोटेक्टेड बन गई, वाई और जेड प्रोटेक्टेड बन गई, तो बी क्लास में हम उनको इस तरह से एक्सेस कर सकते हैं, है ना। लेकिन अब आप मेन यहाँ पर आओ, जो हमने बी वन ऑब्जेक्ट बनाया है ये बी क्लास के बाहर है, तो बी क्लास के बाहर से हम प्रोटेक्टेड चीज़ों को एक्सेस नहीं कर सकते। तो अब हम यहाँ पर ऐसा नहीं कर सकते, है ना। और आप फ्रेंड फंक्शन को देखो, अभी भी हम ए बी सी और वाई जेड को एक्सेस कर पा रहे हैं, है ना। अगर मैं यहाँ पर प्राइवेट लिख दूं अगर मैं यहाँ पर प्राइवेट लिख दूँ तो ये सारी चीज़ें बी क्लास में प्राइवेट बन गई, और अगर सारी चीज़ें बी क्लास में प्राइवेट बन गई तो भी हम प्रोटेक्टेड और पब्लिक चीज़ें जो ए क्लास में थी उनको हम बी में इस तरह से एक्सेस कर पा रहे हैं। और क्योंकि अब वो सारी चीज़ें प्राइवेट हो गई है ना, तो हम उन चीज़ों को यहाँ से बी वन डॉट करके एक्सेस नहीं कर सकते, है ना। जो मेन फंक्शन के अंदर बी वन है, मैं बी वन डॉट करके एक्स वाई जेड किसी को भी एक्सेस नहीं कर पाऊँगा, है ना। और फ्रेंड फंक्शन में आप देखो क्या हो रहा है, यहाँ पर अभी भी हम ए बी सी को तो एक्सेस कर ही लेंगे क्योंकि फ्रेंड है, और हम क्या कर रहे हैं, इनको भी एक्सेस कर पा रहे हैं, है ना। तो आपको ये सारी चीज़ें समझ में आई कि कैसे क्या होता है। अब ये भूलना मत आप, ओके, आप भूलना मत। अगर भूल गए आप तो फिर आप वीडियो को रिपीट करके देखो। यहाँ पर जो कहानी बन रही है ना उसको आप समझो कि यहाँ पर पब्लिक प्राइवेट प्रोटेक्ट करने पर क्या हो रहा है, है ना, है ना। और फन, फ्रेंड फंक्शन से क्या सिचुएशन है, मैं चाहता तो फ्रेंड फंक्शन को यहाँ से हटा देता, आपको मैं यहाँ पर एक्सप्लेन करके दिखा देता, है ना। तो जब हमने यहाँ पर, जब हमने यहाँ पर पब्लिक किया था तो मैं मेन के अंदर जेड को एक्सेस कर सकता था, है ना। लेकिन जैसे हमने यहाँ पर प्रोटेक्टेड कर दिया तो जेड जो है वो बी क्लास में प्रोटेक्टेड बन जाएगा, और अगर जेड बी क्लास में प्रोटेक्टेड बन गया तो मेन फंक्शन के अंदर हम बी वन ऑब्जेक्ट का यूज करके एक्सेस नहीं कर सकते हैं, है ना। और जब हमने प्राइवेट कर दिया तो ये सारी चीज़ें प्राइवेट हो गई बी क्लास में, और बी क्लास के प्राइवेट हो गई तो बी क्लास के जो प्राइवेट मेंबर हैं उनको हम बाहर से एक्सेस नहीं कर सकते हैं, है ना। और फ्रेंड फंक्शन, ये जो फन टू है, ये फ्रेंड है बी क्लास का, तो नो मैटर आप यहाँ पर क्या कर रहे हो, यहाँ पर पब्लिक प्राइवेट प्रोटेक्ट जो भी लिखना है लिखो, लेकिन फ्रेंड फंक्शन देखो स्पेशली जो प्राइवेट है ए क्लास में उन्हीं को एक्सेस नहीं कर पा रहा है, बाकी सबको एक्सेस कर ले रहा है, है ना। अगर मैं इस टाइम पर प्रोग्राम को रन कर दूं तो हमारा प्रोग्राम सक्सेसफुली रन हो जाना चाहिए, कोई एरर नहीं आनी चाहिए, है ना। ये देखो कोई एरर नहीं, हमारा प्रोग्राम रन हो गया था। तो अगर मैं आपसे एक बात अगर बोलूं, अगर मैं अब फ्रेंड फंक्शन को यहाँ से हटा देता हूँ, अब हम लोग यहाँ पर फ्रेंड फंक्शन को नहीं वो करेंगे, और इसको भी मैं हटा देता हूँ, इसको भी मैं हटा देता हूँ, ओके। अब हम इसमें वैल्यूज़ को रख करके प्रिंट कर लेते हैं। मैं यहाँ पर क्या करने वाला हूँ, मैं इसको भी हटा देता हूँ। अब हम लोग क्या करेंगे, सबसे पहले हम लोग यहाँ पर पब्लिक inheritance करेंगे, पब्लिक ओके, और इन सब वेरिएबल्स में वैल्यू रखेंगे, लेकिन हम लोग ऑब्जेक्ट बनाएंगे बी क्लास का। तो हमने बी क्लास का ऑब्जेक्ट बना लिया बी वन, है ना। तो हमें जो बी वन ऑब्जेक्ट बना इसके अंदर कितने वेरिएबल होंगे, छः, ए बी सी होगा और एक्स वाई जेड होगा। अब जो बी के अंदर A B C X Y Z है उसमें मुझे वैल्यू रखना है। तो चलिए मैं सी में कैसे वैल्यू रखूंगा, सी तो देखो पब्लिक है, तो पब्लिक है तो मैं उसको बी वन डॉट करके आ, अच्छा सी पब्लिक है और जेड भी पब्लिक है क्योंकि हमने पब्लिक inheritance किया तो जो पब्लिक है पब्लिक। तो अच्छा मैं सी को एक्सेस करके इसमें मैं थ्री रख देता हूँ और बी वन डॉट जेड को एक्सेस करके लेट से मैं सिक्स रख देता हूँ। ओके, तो हमने सी और जेड में वैल्यू को रख लिया। अब अब मुझे ए और बी में वैल्यू को रखना है, तो ए और बी में मुझे वैल्यू को रखना है तो मैं इसको ए और बी को तो क्लास के बाहर से एक्सेस नहीं कर पाऊंगा। तो मैं यहाँ पर क्या कर सकता हूँ, मैं फंक्शन बना सकता हूँ। लेट से मैं फंक्शन बनाता हूँ वायर्ड सेट डेटा नाम से, और मैं क्या करूँगा, मैं बी वन डॉट करके इस फंक्शन को कॉल कर लूँगा। हमने लिखा B one dot set data, और इसमें मैं क्या करूँगा, ए और बी की वैल्यू को पास करूँगा वन कामा टू, है ना। तो ये फंक्शन क्या करेगा, इसमें मुझे दो वैल्यू को रिसीव करना पड़ेगा, A one B one. Okay, तो यहाँ से मैं वैल्यू को सेट करूँगा A equals to A one and B equals to B one. तो अभी तक हमने ए बी सी और जेड में वैल्यू को रख लिया है, है ना। अच्छा आप एक बात बताओ, क्या हमारा जो बी क्लास है वो वाई को यहाँ पर डायरेक्ट एक्सेस कर सकता है? बिल्कुल कर सकता है, क्योंकि बी एक सब क्लास है ए क्लास की, तो बी के पास ये राइट है कि उसके प्रोटेक्टेड मेंबर को डायरेक्टली एक्सेस कर ले। तो क्यों ना मैं यहाँ से क्या कर सकता हूँ, मैं यहाँ पर लेट से फोर पास कर देता हूँ और यहाँ पर मैं क्या करता हूँ, इंट करके वाई वन कर देता हूँ। और क्योंकि हमारी जो बी क्लास है इस वाई को एक्सेस कर सकती है तो मैं y equals to Y one लिख दूँ इस तरह से, है ना। तो अभी तक हमने सारी वैल्यू, अभी हमें सिर्फ और सिर्फ x में वैल्यू को सेट करना है। अब मुझे x में वैल्यू को सेट करना है तो x को मैं यहाँ पर तो इस तरह से एक्सेस नहीं कर सकता। तो मैं क्या कर लेता हूँ, अब अब मुझे अगर x में वैल्यू को रखना है यार तो डेफिनेटली मुझे ए क्लास के अंदर कुछ फंक्शन बनाने पड़ेंगे, है ना। तो लेट से वायर्ड सेट एक्स नाम से, और इसमें मैं क्या करूँगा, एक्स वन एक वैल्यू को पास कर दूंगा और x equal to X one मैं इस तरह से रख दूंगा, है ना। अब आप बताओ कि क्या मैं सेट एक्स फंक्शन को बी के अंदर से कॉल कर सकता हूँ? बिल्कुल। तो मैं क्या करता हूँ, मैं इस फंक्शन के अंदर से मैं सेट एक्स को कॉल कर लेता हूँ। देखना, मैंने सेट एक्स को कॉल कर लिया और सेट एक्स को कॉल करने के बाद जब मैं सेट डेटा फंक्शन को यहाँ से कॉल कर रहा था तो मैं यहाँ पर एक वैल्यू और पास कर दूंगा फाइव, और यहाँ पर मैं लेट से रिसीव कर लूँगा एक्स वन नाम से, और वो एक्स वन मैं यहाँ पर इस तरह से पास कर देता हूँ।
समझ में आया हमने क्या किया? तो हमने सेट एक्स को कॉल करके ये वाली एक्स वन की वैल्यू पास कर दी, तो ये सेट एक्स फंक्शन कॉल होगा, उसमें एक्स वन पास होगा, यहाँ पर एक्स वन आएगा तो वो एक्स में चला जाएगा, है ना। नंबर ऑफ वेज हो सकते हैं वैल्यूज को रखने के लिए, आपके पास जो यूज करना है आप वो यूज करो। अब हमने जो बी है हमारा, जो क्या है, जो बी है मतलब सॉरी जो बी वन ऑब्जेक्ट है उसके हमने A B C X Y Z में वैल्यूज को रख लिया है। अब मुझे उसकी वैल्यूज को प्रिंट करना है, तो प्रिंट करने के लिए मैं सी आउट लगा करके जो बी वन के अंदर सी और जेड है उनको यहाँ पर प्रिंट कर सकता हूँ। ओके, तो मैं ऐसा नहीं करता हूँ, मैं लेट से यहाँ पर फंक्शन बना देता हूँ वायर्ड शो डेटा नाम से, और इसके अंदर मैं क्या करता हूँ, सी आउट लगा करके ए बी सी की वैल्यू को प्रिंट करता हूँ। ए बी सी की वैल्यू को हमने क्या किया, प्रिंट कर दिया। ओके, और तो ये क्या करेगा, ए बी सी की वैल्यू को प्रिंट करेगा। हम यहाँ पर चाहें तो इस जेड और वाई की भी वैल्यू को प्रिंट कर सकते हैं, क्योंकि ये मेंबर फंक्शन है बी क्लास का, उसके पास राइट है कि वो अपनी सुपर क्लास के प्रोटेक्टेड और पब्लिक चीज़ों को एक्सेस कर पाए, जैसे हमने यहाँ पर किया था। तो प्रिंट करने के लिए मैं ऐसा नहीं करता हूँ, मैं यहाँ पर एक फंक्शन बना लेता हूँ wired show X Y Z, X Y Z नाम से, और ये फंक्शन क्या करेगा, सी आउट एक्स को प्रिंट करो, स्पेस वाई को प्रिंट करो, स्पेस जेड को प्रिंट करो, है ना, और क्या करो, लाइन चेंज कर दो, ठीक है। तो और फिर क्या करूंगा मैं, मैं इस फंक्शन को, मैं इस फंक्शन को, अच्छा आप एक बात बताओ कि जो ये बी वन ऑब्जेक्ट है, मैं बी वन डॉट कर करके इस शो डेटा को, को तो मैं कॉल कर सकता हूँ, शो डेटा को, है ना। क्या मैं बी वन डॉट करके इस show X Y Z function को कॉल कर सकता हूँ? उसको आप समझिए, ये क्या है, ए क्लास में पब्लिक है, तो जब हमने पब्लिक inheritance किया तो बी क्लास में ये क्या बन जाएगा, पब्लिक। और अगर बी क्लास में पब्लिक बन गया तो बी क्लास का ऑब्जेक्ट का यूज करके मैं इसको कॉल कर सकता हूँ। इसीलिए मैं B one dot show data भी कर सकता हूँ, B one dot show X Y भी कर सकता हूँ, है ना। ये देखो ऐसे। और जो हमने सेट एक्स को यहाँ कॉल किया था, हम इसको यहाँ अगर कॉल ना करना चाहें तो B one dot set X करके यहाँ से भी वैल्यू को सेट कर सकते हैं, है ना, क्योंकि जो सेट एक्स है वो यहाँ पर पब्लिक है, पब्लिक inheritance करने पर बी में वो पब्लिक माना जाएगा। मैं आपको दिखा देता हूँ, अगर आप ये फंक्शन यहाँ पर कॉल नहीं करना चाहते तो आप इस फंक्शन में एक कम वैल्यू को पास करो और यहाँ पर जिस तरह से आपने सेट डेटा को कॉल करके ए बी सी की वैल्यू को मतलब की वैल्यू सेट किया, उसी तरह से आप बी वन डॉट करके सेट एक्स को भी कॉल कर सकते हो। देखिए बी वन डॉट करोगे तो यहाँ पर सेट एक्स सजेस्ट हो रहा है, है ना। तो इस तरह से हमारा काम हो गया है। मैं इस प्रोग्राम को रन करता हूँ एक बार।
ये देखो one two three five four six यहाँ से प्रिंट हो गया है। तो यहाँ से पहले वो प्रिंट होगा वन टू थ्री, है ना, क्योंकि ए बी सी में हमने वन टू थ्री पास किया है। फिर हमने फोर पास किया था तो ये कहाँ जा रहा है, वाई वन में जा रहा है। और वाई वन को हमने दूसरी बार प्रिंट किया था इसलिए फाइव फोर सिक्स प्रिंट हो रहा है, है ना। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट लेक्चर था यार, आई होप कि आपको समझ में आया होगा। और इसके अगले क्लास में अब हम लोग टाइप्स ऑफ inheritance पढ़ेंगे और हर एक टाइप के inheritance को और ज़्यादा एक्सप्लोर करेंगे। Okay, thank you so much, bye bye.